हाँ जी प्लास वन क्लास हिंदी में आज हम शुरू करने जा रहे हैं अनुछेद जो आपने टैंथ में भी किये हैं आपके सिलिवस में 22 तक हैं और हम इस बार करेंगे 32 तक हैं 16 करेंगे एक से 16 तक फस्ट अरह में पहला अनुछेद हैं मेले में 2 गंटे कि किसी मेले में गए हैं और वहां का पूरा हाल हमने बताना है कि किस परकार हमने किया था कि भारत एक तिहारों का देश है इन तिहारों को मनाने के लिए जगा जगा मेले लगते हैं मेहें लोग का महत्तव कुछ कम नहीं है पिछले दिनों मुझे मेले देखने का अफसर मिला, वे अपने आप में लगी था, इस मेले में बिताये दो गंटों का विवरंजा प्रस्तुत कर रहा हूं, बारती ये मेला प्रादी कर्म तथा, बारती कृषियन संथान परिशद, इस सैयोग से हमारे नगर में कृषिय मेला योईन किया गया, बारती कृषिय विश्य दियाले का इस मेले में सैयोग प्रापत किया, इस मेले में लगलग राज्यों ने अपने-पने मंडब लगाये हुए थे, उत्तर परदेश, पंजाब, भिहार, माहराष्ट्र के मंडबों में कन्ने गेहुं की, पैदाबार से सब संबंदित, विबिन चित्रों का परदर्शन किया गया, केरल, गोवा के काजू, और मसालो, असम में, चाय, बंगाल में, चावर, गुजरात, मद्द्य परदेश, पंजाब में, रुई की पैदावार से संबंदित, समगरी परदर्शित की गई, अनेक वेवसाइग परदर्शित किये गए, इसी मेले से मुझे जानकर ये प्रापत कर खुशी होई कि पंजाब में बने ट्रेक्टरों की बिकरी मांग देश में सबसे अधिक है, यह मेला एशिया में अपनी तरह का पहला मेला था, इसमें नेक एशियाई देशों ने अपने वेपार को आने के लिए कई मंडप लगाये हुए थे, इसमें जपान का मंडप है, सबसे बड़ा था भी शाल था, इस मंडप को देखने से पता चलता है कि जपान जैसा छोटा देश कितनी उंती कर चुका था, कृषी के शेतर में, हमारे देश में बहुत से कृष्चक मेल, कृष्च विभिन प्रकार के यह प्रपरांतों के लोक नृत्यों का यूजनता, सभी नृत्यों एक से बढ़का रेखते, मुझे पंजाब और हिमाच्चा परदेश के लोक नृत्यों सबसे अच्छे लगे, इन नृत्यों को आमने सामने देखने का मेरा यह पहला अवसर था, मेले में दो गंटे की मेले में किस प्रकार से दो गंटे बिताएगा